BigScreen में आपका स्वागत है। Bollywood में Desi Girl के नाम से फेमस Priyanka Chopra इन दिनों छाई हुई हैं। हाल ही में उन्होंने Diwali के मौके पर अपने घर में हुई पूजा और दोस्तों के साथ सेलिब्रेशन की फोटोज शेयर की हैं। फिर उन्होंने अपने Instagram के जरिए अपने नए घर की झलक दिखाई थी। वैसे आपको बता दें कि Priyanka जानती हैं कि limelight में कैसे रहा जा सकता है। उनकी स्टाइल और पसंद पर फैंस क्रेजी रहते हैं। एक बार फिर Priyanka चर्चा में आ गई हैं। दरअसल इस बार उन्होंने सुर्खियों में आने की वजह उनकी सगाई की अंगूठी है। इसी अंगूठी की वजह से Priyanka ने पति nick jonas को लेकर कुछ ऐसा बोल दिया था कि सभी लोग हैरान हो गए थे। इन दिनों Priyanka Chopra अपनी बेशकीमती ज्वेलरी को लेकर चर्चा में बनी हुई हैं। हाल ही में एक इंटरव्यू के दौरान उनसे पूछा गया कि सबसे कीमती ज्वेलरी कौन सी है, तब उन्होंने मजाक में हंसते हुए जवाब दिया, अगर मैंने अपनी सगाई की अंगूठी का नाम नहीं लिया तो मेरे पति मुझे मार डालेंगे। इंटरव्यू के दौरान उन्होंने कहा कि इस अंगूठी के साथ उनकी कई यादें जुड़ी हैं, तो उन्होंने अपनी कीमती ज्वेलरी में इस अंगूठी का नाम लिया है। इंटरव्यू के दौरान जब सगाई की अंगूठी की बात चले तो वे काफ़ी इमोशनल हो गईं। Priyanka Chopra ने बताया कि उनकी सगाई की अंगूठी की कीमत 2.1 करोड़ रुपए है। ये एक खूबसूरत कटिंग वाले हीरे की अंगूठी है। रिपोर्ट्स की माने तो nick jonas ने ये अंगूठी अपने दोस्तों की मदद से ली थी। निक ने एक इंटरव्यू में बताया था कि कभी Priyanka ने उनसे कहा था कि ring टिफनी होनी चाहिए क्योंकि इसमें उनके पिता के स्पेशल कनेक्शन थे और इसी कारण निक ने अपने दोस्तों को बुलाया और टिफनी स्टोर पर जाकर Priyanka के लिए ring पसंद की थी। बता दें कि कुछ दिनों पहले Priyanka Chopra ने अपनी शादी और उनमें हुए खर्चों के बारे में बात की थी। उन्होंने बताया कि हमारी शादी में खर्च एक तरफा नहीं था, बल्कि पूरी शादी का खर्च दोनों की तरफ से किया गया। Priyanka ने इंटरव्यू के दौरान बताया था कि निक और मैंने शादी का खर्च शेयर किया था, लेकिन सिर्फ एक चीज में यानी engagement ring में शेयरिंग नहीं की गई थी और इसका खर्च सिर्फ निक ने ही उठाया था। बता दें कि Priyanka और निक ने उदयपुर में हिंदू और क्रिश्चियन रीति रिवाजों से शादी की थी। सात फेरे लेते वक्त Priyanka ने सुर्ख लाल रंग का लहंगा पहना था। इसके साथ उन्होंने सिल्वर ज्वेलरी कैरी की थी। वे क्रिश्चियन वेडिंग में उन्होंने सफेद रंग का गाउन पहना था। दोनों ही लुक में वे बेहद खूबसूरत नजर आई थीं। Priyanka फिल्मों में एक्टिंग के अलावा प्रोडक्शन भी करती। पर्पल पेबल्स पिक्चर्स नाम से एक्ट्रेस का प्रोडक्शन हाउस है। इसके बैनर तले वो वेंटिलेटर, सरवन, पाहुना, फायरब्रांड, पानी, the sky is pink, the white tiger जैसी फिल्में प्रोड्यूस कर चुकी हैं। वर्क फ्रंट की बात करें तो Priyanka जी ले जरा में दिखाई देंगी। इस फिल्म में उनके साथ आलिया भट्ट और कैटरीना कैफ लीड रोल में नजर आएंगी। फिल्म का डायरेक्शन फरहान अख्तर कर रहे हैं और इसके अलावा उनके पास अभी कोई भी Bollywood फिल्म का ऑफर नहीं है। वे अब ज़्यादातर हॉलीवुड फिल्मों में ही बिजी रहती हैं। तो गाइस, क्या कहना है आपको Priyanka Chopra के लिए, प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो हमारी इस वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें और साथ ही साथ सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहिए BigScreen.